विगबुस सीजन 13 से जुड़ी हम हर खबर आप तक सबसे पहले पहुझाते हैं लेकिन उसके साथ ही हम आपके लिए जो नए कॉंसेप्ट लेकर आया है टॉप 5 खबरों का यह हर रात आठ बजे आपको एपिसोड से पैखले ही वो अंसुनी बाते बता देता है जो शो से रिलेट करती है जो खबर आपको कही और नहीं मलती है वो सिर्फ आपको यहीं मलती है तो आज पिर से हम आपके लिए लेकर आ गए हैं आज की तो 5 खबरे तो चले जान लेते हैं खबरों के बारे में तो विकबो सीजन 13 से जुड़ी जो पहले खबर सामने आ रही है वो ये है कि अपने उंगली का सरजरी करवाने के बाद कुछ दिन सीक्रेट रूम में बिताने के बाद पारश चाबरा की बुख्या घर में एंट्री हो चुकी है और पारश चाबरा ने घर में एंट्री मारने के बाद घर बालों के कई रास खोले हैं जो की गेम का रुख ही पलट देंगे सल्मान खान के सीजन को छोड़ने को लेकर कई दिनों से खबरे आ रही है कभी कहा जा रहा है कि सल्मान continue करेगी तो कभी कहा जा रहा है कि सल्मान जल्द ही शोको छोड़ देंगे और उनकी जगा फराख खान शोको host करटी हुई नजर आएंगी तो आपको बता दे कि अब खुद सल्मान खान ने इस बात को confirm कर दिया है कि हाँ ये बात सच है कि वो बहुत जल्द ही शो को छोड़ देंगे क्योंकि इसका असर उनकी तब्यक पर पढ़ रहा है सिधार शुकला इन दिनों टाइफाइट से पेडित है और अपने इलाज के लिए वो सीक्रेट रूप में थे और वहाँ पर अपना ट्रीटमेंट ले रहे थे गया था लेकिन सीजन 13 में उनकी वो ख्वाहिश पूरी हो चुकी है विकास गुपता इस हफते के नए कपतान है क्योंकि जो टास दिया गया था सिधार शुकला और पारश शाबरा के द्वारा उन टास में विकास गुपता ने सबसे वैतरी परफॉर्म किया और उन्हें घ अब तक तो लगतार मधुर्मा तुली नमबर चार पर बनी हुई है लेकिन ये तो विकन का वार पर ही क्लिया होगा कि कौन सा सदर्शे घर से बेकर होगा तो दोस्तो ये थी आज की टॉफ फाइफ खबरे जहाँ पर आपको एपिसोड आने से पहले ये पता चल जाता है कि आज के एपिसोड में क्या कुछ खास होगा इसके अलावा आपको वो भी खबरे पता चलती है जो आपको कहीं ओ नहीं मिलती है फिर चाहे वो सीजन के कंटेसन से जुड़ी हो चाहे भीकिन का वार की लाइव अपडेट्स हो या फिर मेकर से जुड़ी कुछ और खबरे आपको ये सारी खबरे इन टॉप फाइफ न्य रिपोर्ट सब्सक्राइब करे हमारा चैनल ऐसी ही लिटिस्ट और इंट्रस्टिंग नीव्स के लिए